हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? तो आज वीडियो में मैं आपको a8 royal pass के week 4 के सारे मिशंस डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा और इजी टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आपके मिशन जल्द जल्दी कंप्लीट हो जाएंगे। अगर आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखे तो उन्हें जरूर चेकआउट करना। तो फर्स्ट मिशन है 100 आरपी पॉइंट्स के लिए elite, pick up a compensator in 5 matches in classic mode. तो दोस्तों आप देख सकते हो इन्हें कॉम्पनसेटर्स कहते हैं। तो आपको ये बस उठाने हैं। अगर आप एक मैच में 3 उठा लेते हो तो आपके मिशन के अंदर 3 काउंट होंगे। फिर नेक्स्ट मिशन है 100 आरपी पॉइंट्स के लिए elite, finish one enemy within 60 seconds of landing in classic mode. तो दोस्तों हमें एक एनिमी एक मिनट के अंदर ही मारना है classic mode में। तो आप रैंक के अंदर भी कर सकते हो या फिर अनरैंक, बस याद रखो उतरते ही एक बंदा जल्दी से मार दो एक मिनट के अंदर। फिर नेक्स्ट मिशन है इस कार्ड के लिए pick up Spetsnaz helmet level 3 2 times in classic mode. तो लेवल 3 का हेलमेट हमें बस 2 बार दोस्तों पहनना है 2 मैचेस में। फिर नेक्स्ट मिशन है 60 आरपी पॉइंट्स के लिए repeatable week 4 only spend 100 minutes in matches. तो जैसे जैसे आप BGMI खेलोगे rank matches, unrank matches, wow mode, arena mode, तो वैसे वैसे मिनट्स ऐड होंगे और आपको आरपी पॉइंट्स मिलते जाएंगे। तो अभी फिलहाल में, अ, week 4 EZ mission licence की वजह से दिखाई दे रहा है। तो एक्चुअल में आप ये मिशन 19 तारीख के बाद कंप्लीट कर पाओगे। फिर नेक्स्ट मिशन है 150 आरपी पॉइंट्स के लिए और ये फ्रेंड बूस्ट है। मतलब अगर आप ये मिशन आपके रॉयल पास के दोस्त के साथ करोगे, उसने भी किया ये जो कहा है, तो आपके जीरो बाई टेन में ऐड हो जाएगा और आपने किया तो उस केस में finish 10 enemies with S M Gs in Erangel in classic mode. तो आप देख सकते हो ये एस एम जी गन्स होते हैं, यू एम पी, यू जी, तो इनमें से कौन से भी गन से दोस्तों आपको टोटल 10 एनिमीज मारने हैं erangle मैप में। तो आप रैंक के अंदर भी erangle में कर सकते हो या फिर अनरैंक। फिर नेक्स्ट मिशन है 60 आरपी पॉइंट्स के लिए और ये फ्रेंड बोनस है। मतलब अगर आप ये मिशन आपके रॉयल पास दोस्त के साथ कंप्लीट करोगे तो आपको एक्स्ट्रा आरपी पॉइंट्स मिलेंगे। Finish 3 times in the top 3 in classic mode with friends. तो वो वही करे आपको दोस्तों आपके इन गेम के दोस्तों के साथ टॉप 3 आना है classic mode में। तो लिविक के अंदर बहुत जल्दी आ जाएगा अगर लिविक के अंदर खेलोगे अपने दोस्तों के साथ। फिर नेक्स्ट मिशन है, अ, 60 आरपी पॉइंट्स के लिए और ये टीम बूस्ट है। मतलब अगर आप स्क्वाड के अंदर खेलते हो, स्क्वाड ने किसने भी किया ये जो मिशन के अंदर का है तो भी आपकी जीरो बाई टू में ऐड हो जाएगा। Finish players with the pan 2 times with teammates in classic mode. तो दोस्तों हमें एनिमीज को पैन से मारना है। जैसे आप पैन से मारोगे दो बंदे को या फिर आपकी टीम मारेगी कोई भी बंदा तो भी ये हो जाएगा। फिर नेक्स्ट मिशन है 60 आरपी पॉइंट्स के लिए obtain 50 contribution points during the clan battle event. दोस्तों इसके लिए आपको क्लैन के अंदर होना चाहिए, आप देख सकते हो। तो ऐसे clan बैटल आता है तो फिलहाल में ये सीजन का clan बैटल दोस्तों खत्म हो गया है। आप देख सकते हो season clan battle is over. तो अगर नेक्स्ट वीक आ जाता है clan बैटल तो फिर ऐसे दोस्तों आपको रजिस्टर करना पड़ेगा आपके लीडर या को लीडर को। फिर ऐसे ये मिशन स्टार्ट होंगे तो आपको बस दोस्तों देख सकते हो ऐसे 5 5 8 दिखाई दे रही है। ये मिशन को कंप्लीट करके पॉइंट्स कलेक्ट करने, जैसे 50 पॉइंट्स हो जाएंगे तो आपका ये मिशन हो जाएगा। या फिर आप कार्ड लगाकर दोस्तों इस मिशन को कंप्लीट कर लो, या फिर आपको करना ही है जब आएगा clan बैटल तो मैं आपको आई बटन पर वीडियो दे दूंगा, वो देख लेना कैसे कंप्लीट करना है। फिर नेक्स्ट मिशन है 60 आरपी पॉइंट्स के लिए finish more than 14 players in a single match in arena.
तो दोस्तों अरीना के अंदर दोस्तों 14 एनिमीज मारने हैं। तो आप किसमें भी खेल सकते हो, बस 14 एनिमीज या फिर उससे ज़्यादा मारो, ये मिशन आपका हो जाएगा। फिर नेक्स्ट मिशन है 60 आरपी पॉइंट्स के लिए week four only log in to game on a total of three days. तो बस तीन दिन गेम को ओपन करना है। फिर नेक्स्ट है finish one enemy with pistol in any mode. तो देख सकते हैं पिस्टॉल में से कौन से भी एक एनिमी मारना है कौन से भी मोड में। तो आप अनरैंक के अंदर अरीना में भी कर सकते हो, ये गन स्लॉट सिलेक्ट करके पिस्तौल रख के एक मार दो या फिर क्लासिक में मारो। फिर नेक्स्ट मिशन है गिफ्ट और gift back BP to three different friends. तो आपको तीन डिफरेंट दोस्तों को बीपी सेंड करनी है। बीपी कैसे सेंड करती है, तो आपको बस आपके फ्रेंड के ऊपर ऐसे क्लिक करना है। तो देख सकते हैं बीपी का ऑप्शन आता है, इसे सेंड कर देना है। तो आपको टोटल इसे तीन दोस्तों करना है, फिर दूसरे को करो, फिर थर्ड को करो। जैसे आप तीन दोस्तों को कर लोगे आपका ये मिशन हो जाएगा। और लास्ट है destroy two vehicle tyres in classic mode. तो आप देख सकते हो इसे व्हीकल के दोस्तों दो टायर्स आपको बस फोड़ने हैं। जैसे दो टायर फोड़ दोगे क्लासिक मोड में रैंक या अनरैंक आपका ये मिशन हो जाएगा। तो गाइस ये थे वीक फोर के सारे मिशन। तो इनके लिए एक वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखे। मिलता हूँ मैं आपको वीक फाइव के मिशन के वीडियो के साथ। Till then see you, bye bye, thanks for watching.